आज फिर एक नई वैकेंसी के बारे में आपको जानकारी देने आया हूँ। यह वैकेंसी है इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड में। देखिए यहाँ लिख दिया है recruitment ऑफ एक्सपीरियंस्ड पर्सन। यदि आपको अनुभव है तो इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो अपनी नौकरी बदलना चाहते हैं, कोई दक्षिण भारत में बसा हुआ है, कोई कहीं, तो आपको अपने घर वापसी का यह सुनहरा मौका है। देखिए बात करते हैं, देखिए इसमें क्या है, जूनियर हिंदी Translator, ये तीन पद हैं, दो हैं अनरिजर्व के लिए और एक ओबीसी के लिए। दूसरा पद है ऑफिसर राजभाषा, दो हैं, एक अनरिजर्व है और एक एससी के लिए है। और इसमें स्टार मार्क दिया हुआ है reservation for PWD shall be as per government of India. मतलब अगर आप पीडब्ल्यूडी की श्रेणी में आते हैं तो भारत सरकार का जो नियम है उसके अनुसार आपको आरक्षण मिलेगा। आइए जान लेते हैं कि चीज़ें क्या-क्या हैं इसमें। सबसे पहले क्वालिफिकेशन जान लेते हैं। इसमें जूनियर हिंदी Translator के लिए अपर एज लिमिट, अधिकतम आयु तीस वर्ष रखी गई है और इसमें मांगा गया है कि masters degree from a recognised university in Hindi with English as a main subject at the degree level. Staff selection commission के अनुवादक परीक्षा में भी यही रहता है। अगर आपका मास्टर्स हिंदी में नहीं है तो मास्टर्स डिग्री अंग्रेजी में हो और स्नातक में अर्थात ग्रेजुएशन में आपने हिंदी पढ़ी हो। अगर वह भी नहीं है तो मास्टर्स डिग्री किसी भी विषय में हो और हिंदी और अंग्रेजी आपने डिग्री लेवल पर पढ़ी हो। इसके साथ ही साथ इन्होंने मांगा है कि डिप्लोमा और certificate of minimum one year duration in translation, मतलब आपका अनुवाद में कम से कम एक साल का, अर्थात जिन्होंने pgdt किया है वे कर पाएंगे। इसके लिए किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से होना चाहिए। यदि डिप्लोमा नहीं है तो आपके पास दो साल का ट्रांसलेशन का अनुभव होना चाहिए और वह होना चाहिए किसी केंद्रीय या राज्य सरकार के कार्यालय में। पीएसयू भी इसमें आता है। और इसमें हिंदी टाइपिंग और कंप्यूटर ऑफिस, एक्सेल और पावर पॉइंट आना ज़रूरी है। तो आप अगर फ्रेशर हैं तो भी इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब देखते हैं दूसरे पद में क्या लिखा है। इसमें देखिए लिखा है ऑफिसर राजभाषा, पैंतीस वर्ष तक की अधिकतम आयु और अनुवादक की तरह ही सेम क्वालिफिकेशन इसमें भी मांगा गया है, बस इसमें अलग से पाँच वर्ष का आपको कार्य अनुभव मांगा गया है। मतलब किसमें, सरकारी कार्यालय में। इसमें टर्मिनोलॉजी वर्क है, क्लासेज है, वर्कशॉप है, मतलब जो भी राजभाषा कार्यान्वयन का कार्य है वह किया हुआ होना चाहिए। और ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट और रूल, मतलब राजभाषा नियम अधिनियम जानना जरूरी है। और लोकल इंडियन लैंग्वेज आपका जानना जरूरी है जहाँ भी आपका स्थानांतरण होगा। इसमें आवेदन भेजने की अंतिम तिथि इकतीस एक थी, बाद में इसको बढ़ाई गई है। इकतीस एक दो हज़ार चौबीस तक आपका जो भी कट ऑफ है, एक्सपीरियंस वगैरह उस डेट तक होना चाहिए। वेतन अगर हम माने तो देखिए नौ लाख रुपया जूनियर हिंदी Translator का सालाना वेतन जाएगा, यहाँ लिखा हुआ है देखिए। और राजभाषा अधिकारी का अट्ठारह लाख जाएगा। इसका मतलब है कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से अगर आप जुड़ते हैं अनुवादक के नौकरी में तो वहाँ आपका सालाना नौ लाख नहीं जाएगा, मासिक पचास अर्थात बारह महीने में छः लाख जाएगा। तो यहाँ सैलरी आपकी ज़्यादा है। इसमें बेसिक है, डीए है, एचआरए है, ये तमाम चीज़ें हैं। बाकी चीज़ों के बारे में थोड़ी जानकारी दे दें। हाँ, इसमें आपको इनके हेड ऑफिस दिल्ली या गुरुग्राम में मिल सकता है, या फिर चेन्नई और बड़ौदा में मिल सकता है, या फिर शाखा कार्यालय मुंबई में स्थानांतरण मिल सकता है। ये बाकी चीज़ें चयन के बाद ये बताएंगे। इसमें राजभाषा अधिकारी के लिए अगर आप जाते हैं तो राजभाषा अधिकारी का साक्षात्कार दिल्ली में होगा या फिर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होगा। इसके बारे में सूचना दी जाएगी। जूनियर हिंदी Translator का जो चयन होना है वह स्किल टेस्ट होगा, इसके बारे में भी बाद में बता दिया जाएगा। और स्किल टेस्ट ऑनलाइन मोड में होता है, अगर नहीं होता ऑनलाइन में मोड में तो वह भी दिल्ली में ही होगा और इसकी जानकारी आपको दे दी जाएगी। इसके अलावा हो सकता है मुंबई, चेन्नई या अन्य स्थानों पर भी हो। आवेदन करने की अंतिम तारीख है 21 फरवरी 2024। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो मुझे लगता है आपको तत्काल आवेदन करना शुरू कर देना चाहिए। और इसकी वेबसाइट है W W W engineers India dot com. मैं आपको अब आवेदन प्रक्रिया कैसे इस वेबसाइट में करेंगे इसकी जानकारी देने जा रहा हूं, क्योंकि बड़ा कठिन है लिंक मिल पाना है इसका। आइए हम देखते हैं कैसे आप इसके आवेदन के लिए जा पाएंगे। ये देखिए इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की वेबसाइट है। आप वेबसाइट पर जाएंगे, यहाँ कैरियर्स खोलेंगे। मैं इसका लिंक अपने ब्लॉग गली डैश कूचा डॉट ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम पर भी डाल दूंगा। इसके अतिरिक्त हमारे वेबसाइट पर भी इसका लिंक हम डाल देंगे। देखिए, जब आप यह वेबसाइट खोल लेते हैं, वेबसाइट खुल रही है, इसमें कैरियर्स लिखा हुआ है। आप नीचे की तरफ जाएंगे, अब ये इनका कैरियर्स का पन्ना खुला, इसमें वाई वर्क विथ ऐसे आप आगे बढ़ते जाएंगे और नीचे आइए अप्लाइंग टू EIL, यहाँ रीड मोर लिखा हुआ है, थोड़ा सा और नीचे आइए आप।
एकदम नीचे आने के बाद देखिएगा यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ एट EIL लिखा हुआ है। यहाँ रीड मोर पर आप क्लिक करेंगे। रीड मोर पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये देखिए विज्ञापन वाला पेज आ गया। यह पूरा लिंक मैं आपको दे दूंगा, वहाँ जा कर के आवेदन कर सकते हैं सीधे। ये देखिए recruitment ऑफ एक्सपीरियंस पर्सन। अब जैसे आपको एडवर्टीज़मेंट देखना है तो यहाँ क्लिक कर सकते हैं और जिस पद के लिए आपको आवेदन करना है, मान लीजिए जूनियर हिंदी Translator के लिए करना है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद ये देखिए अगला पेज निकला। यहाँ आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। अगर आप EIL के एम्प्लॉई हैं नहीं हैं तो नो करना है और नेक्स्ट दबाना है। इसमें एक बात का चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, एक ईमेल आईडी डाल करके। यहाँ देखिए मैंने अपना ईमेल आईडी डाल दिया, हिंदी कार्यशाला at the rate Gmail dot com. ये नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद इसमें देखिए आपका सारा विवरण आता है, कैटेगरी, रिलीजन, जेंडर, जो भी चीज़ें हैं इसमें आप भरेंगे। भरने के बाद ये देखिए अलग-अलग इसके, आ, विंडोज़ हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे जाएंगे, इसके बाद वर्क एक्सपीरियंस पर जाएंगे, ये सब भरते हुए आपको जाना पड़ेगा। अदर डिटेल, एक चीज़ ध्यान दें कि इसमें आपको अपने सारे सर्टिफिकेट्स अपलोड करने पड़ेंगे और जो सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे उसमें फ़ोटो रहेगा आपका, फ़ोटो के अलावा आपका सिग्नेचर रहेगा, सिग्नेचर के अलावा आपके, अ, जितने भी सर्टिफिकेट हैं सिंगल PDF में अपलोड करना पड़ेगा और आपको अपना आधार अपलोड करना पड़ेगा। ये चार कागजात अपलोड करना आवश्यक है। तो जब भी आप इसका फॉर्म भरें, प्रयास करें कंप्यूटर से करें या मोबाइल में है, तो जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उनका वज़न अर्थात पाँच हज़ार के बी से कम हो और सौ के बी से कम सिग्नेचर फोटोग्राफ होना चाहिए। सब कुछ तैयार रखें और भरना शुरू करें। खुशी की बात यह है कि इसमें आवेदन करने के लिए एक भी पैसा नहीं लगता है। तो यदि मित्रों आपको लगता है कि आप इसके लिए लायक हैं या खुद को इसके उपयुक्त मानते हैं तो तत्काल आवेदन करना शुरू कर दें। और यदि आप नहीं करना चाहते हैं तो आपके जो मित्र इस नौकरी के लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें आप कहें कि आवेदन करें। इसके अलावा ये सारी प्रक्रिया हमने दिखाई। यहाँ देखिए लीगल ऑफिसर की भी वैकेंसी है। लीगल ऑफिसर देखिए अर्थात वकील होना चाहिए, एक साल का अनुभव मांगा है और मैनेजर लीगल मांगा है, उसमें आठ वर्ष का अनुभव मांगा है और यह भी सोलह फरवरी तक आवेदन ये लोग स्वीकार करेंगे। तो लीगल ऑफिसर के लिए भी आप जाना चाहते हैं तो प्रयास करें। बाकी विवरण फिर हम मिलते हैं तो बात करते हैं। हाँ, अगर आपने सब सब्सक्राइब न किया हो तो इस बार कर लें, क्योंकि और भी कई जानकारी मैं आपको।